Hi friends, welcome back to my channel. iPhone 12 में मैंने iOS 17.1.2 को अपडेटेड जो है इंस्टॉल कर लिया था और इसको मैंने ऑलमोस्ट मुझे है डेढ़ से दो ही दिन, आप मान लो कि आप मुझे जो है दो दिन हो चुके हैं इसको अपडेटेड किए है, क्योंकि मैंने इसको जो है कल सात के बजे सुबह जो है इसको जो है इंस्टॉल कर लिया था अपडेटेड iPhone 12 में। और इसकी परफॉर्मेंस किस तरह से मुझे देखने को मिल रही है अपने iPhone 12 में iOS 17.1.2 की अपडेटेड की, इसकी बैटरी ड्रेन कितनी हो रही है या फिर हीटिंग किस, किस तरह सा इशू है, आपको ये अपडेट इंस्टॉल करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, इस सभी के सभी क्वेश्चंस के मैं आपके इस वीडियो में आंसर देने वाला हूं। तो आपको जो है वीडियो जरूर लास्ट तक देख लेनी है। तो मैं किसी देर के साथ वीडियो कर लेते हैं शुरू। तो सबसे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ताकि आपको एक न्यू वीडियो अपडेट मिलते रहे और इसी तरह के सभी के सभी नॉर्मली फ़ोन्स की जो है रिव्यूज़ आते रहे। तो बिना किसी देरी के साथ वीडियो कर लेते हैं शुरू। तो सिंपली ऑलमोस्ट इसको मैंने जो है कल जो है इसको इंस्टॉल कर लिया था कल सुबह सात के बजे, और इसकी जो है मुझे कितना साइज़ देखने को मिला तो जस्ट आपको मैं वो भी दिखा दूँ। तो सिंपली इसका मुझे जो है मुझे साइज़ है वो दोस्तों मुझे तीन सौ तैंतीस एम बी जो है इसका जो है साइज़ देखने को मिला iPhone 12 में। और इसका अगर बात करूँ आईफोन 11 में कितना साइज़ देखने को मिला तो आईफोन 11 में दोस्तों मुझे ढाई सौ एम बी जो है इसका जो है साइज़ देखने को मिला था। अलग अलग फ़ोनों में दोस्तों अलग अलग साइज़ देखने को मिलता था अपडेटेड का। तो इसके परफॉर्मेंस हम बात कर रहे थे, इसकी परफॉर्मेंस किस तरह से आ रही है। तो सिंपली अगर हम फर्स्ट उससे पहले हम कर लेते हैं इसकी हीटिंग की बात। तो सिंपली मौसम हमारा चेंज हो रहा है तो इसलिए दोस्तों हीट तो बिल्कुल भी दोस्तों नहीं हो रहे फ़ोन। अगर हम इसको धूप में लेकर बैठ के और फ़ोन काफ़ी ज़्यादा बैटरी ब्राइटनेस काफ़ी ज़्यादा हाई कर कर इसको यूज़ करते रहें तो हमारा फ़ोन हीट हो ज़रूर होगा ही होगा। एक तो हम उस ऊपर से उसको दोस्तों कवर डाल लेते हैं, इसलिए दोस्तों हमारी हीट डिसिपेट नहीं हो पाती, इसलिए दोस्तों फ़ोन काफ़ी ज़्यादा हीट होता है। और इसका जो है फ़र्क है वो दोस्तों इसका जो है हमारा रिजल्ट है वो दोस्तों हमारे बैटरी के हेल्थ के ऊपर जो है पड़ता ही पड़ता है। तो सिंपली इसकी परफॉर्मेंस बात करूँ इसकी परफॉर्मेंस की, तो परफॉर्मेंस वाइज मुझे ये काफ़ी ज़्यादा बेटर लग देखने को मिल रहा है। कोई भी एप्लीकेशन ओपन करता हूँ तो वो दोस्तों मुझे एट अ टाइम ही ओपन देखने को मिल जाती है, बिल्कुल भी लैगिंग देखने को नहीं मिलती। तो सिंपली मैंने इसको रीसेट भी मारा था, one twenty eight G B वाला मेरा वेरिएंट है, इसको मैं काफ़ी ज़्यादा जो है कैमरे के रिगार्डिंग यूज़ करता था, काफ़ी ज़्यादा मेरा ये बढ़ गया था। और इसको मैंने अपडेटेड से पहले दो से तीन पहले दिन पहले इसको जो है मैंने जो है अपडेटेड सॉरी रीसेट जो है कर लिया था। तो सिंपली इसकी परफॉर्मेंस वाइज अगर बात करूँ तो मुझे लैगिंग बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलने देखने को मिलने वाली, और बग जो है वो मुझे हमको जो है फीचर्स में देखने को मिलेंगे, लेकिन वो भी हमको दोस्तों इस अपडेट में नहीं देखने को मिले थे, क्योंकि इसमें साफ साफ मेंशन कर दिया गया है कि दोस्तों ये हमारे सिक्योरिटी अपडेट है वो उसमें दोस्तों इस आप किसी भी फ़ोन वो इस अपडेट को इंस्टॉल करोगे किसी भी जिसमें दोस्तों ये अपडेट आएगा और उसमें दोस्तों ये फिक्सेस जो है हमारे जो देखने को मिल जाएंगे। तो उसमें दोस्तों हमको लैगिंग वगैरह और बग वगैरह में इसमें इस अपडेट में हमको कोई भी नहीं देखने को मिलने वाला। तो अगर हम बात करें इसकी बैटरी की, तो बैटरी रेट की अगर बात करूँ तो मुझे वो दोस्तों बिल्कुल भी नॉर्मल देखने को मिल रही है, दो से तीन परसेंट जो कि हमारी नॉर्मल होती है, उतना हम दोस्तों बिल्कुल भी कह नहीं सकते कि हमारी काफ़ी ज़्यादा बैटरी ड्रेन हो रही है। जस्ट नॉर्मल मुझे जो है इसकी बैटरी ड्रेन जो है देखने को मिल रही है। परफॉर्मेंस वाइज अगर बात करूँ तो वो दोस्तों मुझे बेस्ट देखने को मिल रहा है अपने iPhone 12 में। अगर आप आईफोन 11 के देखना चाहते हो रिव्यू तो वो आप भी दोस्तों देख सकते हो मेरे चैनल पर जाकर। आपको जो है वीडियो मैंने ऑलरेडी अपलोड जो है कर दी गई है। तो सिंपली आपको मैं दिखा दूँ बैटरी की तरफ ले चलता हूँ, जस्ट होल्ड ऑन। आपको सिंपली बैटरी की तरफ बात करूँ तो बैटरी के लिए मुझे बिल्कुल भी नॉर्मल सा देखने को मिल रहा है, 2 से 3% है। वो भी दोस्तों आईफोन 11 में भी सेम देखने को मिल रहा है। ये ज़्यादा से ज़्यादा जो है कुछ भी देखने को नहीं मिलने वाला। तो सिंपली इसकी अगर बात करूँ बैटरी हेल्थ की भी तो वो दोस्तों 87 है। और इसका दोस्तों ये भी हमारा जो है काफ़ी ज़्यादा मायने रखता है कि अपना आईफोन कितनी बैटरी हेल्थ जो है उसकी जो है। अगर मैं बात करूँ इसकी जो है मेरे आईफोन एक्स आर की, ये इसका जो है सर्विस पे है, इसको मैं अगर काफ़ी टाइम यूज़ करूँ तो इसकी जो है मुझे बैटरी रेट की जो है परफॉर्म बैटरी रेट काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी। अब क्योंकि मैंने इसको इसकी बैटरी भी अभी तक नहीं डलवाई, इसकी जो है 78% इसकी जो है बैटरी हेल्थ है, इसकी 87 है। और इसकी मेरी जो है आईफोन 11 की वो दोस्तों मेरी जो है 89 है, वो भी दोस्तों काफ़ी ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस दे रहा है। वो भी दोस्तों 2 से 3% जो है बैटरी जो है ड्रेन कर रहा है। वो दोस्तों ऑलमोस्ट जस्ट नॉर्मल ही है, हम उसके जो है हम कुछ ज़्यादा नहीं कह सकते। तो सिंपली अगर आप बात कर लेते हैं इसका, अगर आपको जो है अपडेट इंस्टॉल करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए, तो सिंपली इसकी परफॉर्मेंस वाइज अगर बात करूँ तो वही दोस्तों मुझे बेस्ट देखने को मिल रहा है। लैगिंग वगैरह बिल्कुल भी दोस्तों नहीं होने वाला। तो सिंपली अगर आप इसको इंस्टॉल करना चाहें तो आप बिल्कुल भी डरे हुए, आप बिल्कुल भी टेंशन फ्री होकर जो है इसको जो है अपडेट को इंस्टॉल कर सकते हो। आपको कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलने वाली इस अपडेट में। तो सिंपली मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो वीडियो को जरूर लाइक करना और चैनल को जो सब्सक्राइब करना। Thanks for watching guys, thanks so much.